हमारे देश में दादी नानी के समय से कुदरती चीजों से कुदरती तौर पर इलाज किया जाता रहा है। हमारे घर की किचन में ऐसे कई मसाले और खाद्य पदार्थ हैं जो हमारी सेहत के लिए बेहद लाभदायक हैं। आज हम आपको दूध घी पीने के फायदे बताने जा रहे हैं। यदि आप दूध घी में चुटकी भर हल्दी भी मिला देंगे तो आपको न सिर्फ ताकत बल्कि कई प्रकार के स्वास्थ्य लाभ भी मिलेंगे। देसी घी को बेहद पौष्टिक और पित्त दोष को खत्म करने वाला माना जाता है। घी यदि गाय का हो तो यह और भी ज्यादा लाभ पहुंचाएगा। इसके अलावा दूध को संपूर्ण आहार माना जाता है और हल्दी एंटीबायोटिक होती है जो आपके शरीर की इम्यूनिटी बढ़ाने और बीमारियों को खत्म करने में मदद करते हैं। Local18 से बातचीत में होम्योपैथी डॉक्टर पंकज पैन्यूली कहते हैं कि हल्दी, दूध और घी को पुराने समय से ही औषधि के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसकी तासीर गर्म होती है तो इसलिए इसको गुमचोट लगने, हड्डियों में दर्द की शिकायत होने पर पिया जाता है। हल्दी दूध घी के और भी बहुत सारे स्वास्थ्य लाभ हैं, जैसे कि यह शरीर की इम्यूनिटी को बूस्ट करने का काम करता है, डाइजेशन को मजबूत बनाता है, जोड़ों के दर्द से राहत दिलाता है और सर्दी खांसी के लिए इसको रामबाण माना जाता है। दूध और हल्दी ड्राई स्किन वाले लोगों के लिए भी बेहद लाभदायक है। यह स्किन को अंदर से मॉइस्चराइज करती है और स्किन धीरे-धीरे ग्लोइंग होने लगती है।
देखिए, हल्दी, दूध, घी ये पहले भी हमारे औषधियों के एक प्रकार की औषधियाँ रही हैं पुरातन से और अभी तक जो है ये औषधियाँ चल रही हैं। पहले भी अगर आपने देखा होगा किसी को चोट लग जाती थी, गुमचोट जिसको बोलते थे, उसको हल्दी दूध पिलाया जाता था, क्योंकि दूध अपने में एक संपूर्ण फूड है और हल्दी जो है वो एंटीबायोटिक का काम करती है। तो इसलिए इनका जो कॉम्बिनेशन है ये बहुत ही लीथल कॉम्बिनेशन है जो आपके बहुत सारी चीज़ों में काम आता है। अब अगर हम बात करें तो इसमें क्या-क्या होता है, तो ये डाइजेशन को इम्प्रूव करेगा। डाइजेशन इम्प्रूव करने के कारण क्या होगा कि आपका जो पौष्टिकता है, जो न्यूट्रिशन है, वो आपके शरीर में लगेगा, जिससे कि जो आप खाना खाओगे उसका आपको ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट मिलेगा। दूसरा जो इसमें होता है वो होता है कि जोड़ों के दर्द जो होते हैं, क्योंकि इनकी तासीर गर्म होती है और सर्दियों में जो भी जोड़ों का दर्द होता है, जोड़ों के दर्द को ये कम करता है। तो ये आपका जो है औषधि के रूप में भी काम करेगा। तीसरा होता है स्किन ग्लो। जब आपका न्यूट्रिशन आपकी बॉडी के अंदर जाएगा और आपके इंटेस्टाइन से मैक्सिमम तरी आपका जो है न्यूट्रिशन गेन करेंगे, तो ऑब्वियसली आपकी स्किन में और आपके फेस पे, आपके आ, बालों पे, आपके नाखून में ग्लो आएगा ही आएगा, क्योंकि वो बाय प्रोडक्ट होते हैं आपके न्यूट्रिशन के। और इम्यूनिटी बूस्टर तो आ, होता ही है, क्योंकि इसमें एंटीबायोटिक और दूध का जो संपूर्ण फूड होता है उसका एक कॉम्बिनेशन की वजह से इम्यूनिटी को आपके इम्प्रूव करता है। देखिए, इसको आप दिन के किसी भी टाइम में इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें क्या है कि हल्का गुनगुने दूध में एक चम्मच हल्दी आप अगर मिला के पिएंगे तो ये आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। इसको आप सुबह नाश्ते में भी ले सकते हैं, इसको आप रात्रि को सोने से पहले भी ले सकते हैं और दिन के किसी भी टाइम में ले सकते हैं। इसकी ऐसी कोई पाबंदी नहीं होती।